So ICC women's T twenty world cup 2024 के सभी टीमों के Semifinal में क्वालिफाई करने के रास्ते अब और भी कठिन होते जा रहे हैं। जहां कल बांग्लादेश बनाम वेस्ट इंडीज वुमेन के बीच एक बेहतरीन मुकाबला खेला गया और इस मुकाबले में वेस्ट इंडीज वुमेन ने बांग्लादेश वुमेन को आठ विकेट से हरा करके अपने Semifinal में क्वालिफाई करने के रास्ते काफी आसान कर लिए, जबकि बांग्लादेश जो है लगभग Semifinal से बाहर हो चुके हैं। तो ऐसे में तेरह मैचों के बाद जहां जो तीन टीमें जो Semifinal से बाहर हो चुकी है, तो बाकी सभी टीमों को Semifinal में क्वालिफाई करने के क्या है रास्ते, पूरा Scenerio क्या जानेंगे इस वीडियो में। वहीं साथ में नया points Table में कौन सी टीम किस नंबर पर है, तो वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं उन टीमों की जो Semifinal से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है। तो ग्रुप बी से स्कॉटलैंड वुमेन, बांग्लादेश वुमेन, जबकि ग्रुप ए से श्रीलंका वुमेन है। ये तीन टीमें हैं जो ऑफिशियली Semifinal से बाहर हो चुकी है। जहां श्रीलंका वुमेन, स्कॉटलैंड वुमेन ने तीन तीन मैच खेले और तीनों मैच में हार मिली है, जबकि बांग्लादेश को कल के मैच में वेस्ट इंडीज वुमेन ने हरा करके Semifinal से बाहर कर दिया। बात करते हैं उन टीमों की जिनमें से कोई चार टीम रहेगी जो Semifinal में क्वालिफाई कर पाएगी। तो ग्रुप बी से West Indies women, South Africa women और इंग्लैंड वुमेन, ये तीन टीमों में से कोई दो टीम Semifinal में क्वालिफाई करेगी। जहां वेस्ट इंडीज वुमेन और साउथ अफ्रीका वुमेन ने तीन तीन मैच खेले और इन तीन तीन मैचों में दो दो मैच जीत करके चार चार अंक हासिल किया। तो इंग्लैंड वुमेन ने दो मैच खेले और दोनों मैच में जीत हासिल करके चार अंक हासिल कर चुकी है। अब ये तीनों टीमों को एक एक मैच में और जीत दर्ज करनी होगी Semifinal में क्वालिफाई करने के लिए। ग्रुप बी के points Table में जहां पहले नंबर पर वेस्ट इंडीज वुमेन है, तो वहीं दूसरे नंबर पर साउथ अफ्रीका वुमेन, तीसरे नंबर पर इंग्लैंड वुमेन है, तो वहीं चौथे नंबर पर बांग्लादेश वुमेन, जबकि पांचवें नंबर पर स्कॉटलैंड वुमेन है। वहीं ग्रुप ए से ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड वुमेन में से कोई दो टीम रहेगी जो Semifinal में क्वालिफाई करेगी। ऑस्ट्रेलिया और इंडिया वुमेन के पास जहां चार चार अंक है, ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने दो मैचों में दो मैच जीत करके चार अंक हासिल किए, तो इंडिया वुमेन ने तीन मैचों में दो मैच जीत करके चार अंक हासिल कर चुकी है। जबकि न्यूजीलैंड और पाकिस्तान वुमेन ने दो दो मैच खेले और इन दो दो मैचों में एक एक मैच में जीत हासिल करके दो दो अंक हासिल किए। अब ये चार टीमों को आने वाले एक एक मैच में और जीत दर्ज करनी होगी Semifinal में क्वालिफाई करने के लिए। इंडिया अपने आखिरी मुकाबले में अगर काफी बेहतरीन नेट रन रेट से जीत दर्ज कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली Semifinal में क्वालिफाई कर जाएगी। जहां ऑस्ट्रेलिया और इंडिया वुमेन के Semifinal में क्वालिफाई करने के चांसेस जो है 70 से 80 नजर आ रहे। तो वहीं पाकिस्तान और न्यूजीलैंड वुमेन के Semifinal में क्वालिफाई करने के चांसेस है 40 से 50 परसेंट नजर आ रहे हैं। वहीं जहां ग्रुप ए के Points Table में पहले नंबर पर ऑस्ट्रेलिया वुमेन है, तो जबकि दूसरे नंबर पर इंडिया वुमेन, तीसरे नंबर पर पाकिस्तान वुमेन है, जबकि चौथे नंबर पर न्यूजीलैंड वुमेन है, जबकि पांचवें नंबर पर श्रीलंका वुमेन है। तो दोस्तों ये रहा ICC women's T twenty world cup 2024 के Semifinal में क्वालिफाई करने का पूरा सिनेरियो और 13 मैचों के बाद का नया Points Table. तो आपके अकॉर्डिंग आपको क्या लगता है women's T twenty world cup 2024 में कौन सी वो चार टीमों को Semifinal में क्वालिफाई करना चाहिए? comment करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.